मन में आता है तो लहराती फसलें, नाचते जूमते लोग, शूर्वीरों, योदाओं की गुर्बानी की कथाएं और गुर्बानी, सर्वत का भला मांगने वाली गुरुओं की गुर्बानी मन में आती है। और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है, पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है, चाहे वो आजादी का अंदोलन हो, चाहे आजादी के बाद हरे इनकलाब के रूप में, ग्रीन रेवलूशन के रूप में, अन्ने के मामले में, अनाज के मामले मे देश्को आतन निर्भर करने का एक टास्क हो तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने, खेलने के लिए, खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे, पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की अपसमें प्यार पर कोई बुरी नजर डाले, तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं कर दे। इतिहास गवाह है जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को जिसने भी पंजाब की अमन शान्ती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की तो पंजाबियों ने उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया आज मैं आपके सामने बैठा हूँ पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्तवरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्स सक्स अजादी जाएगी क्योंकि आमादवी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी है पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनपरियो उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हम बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा साथी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए बहुत पेरेंट्स के फोन आए माता पिता के फोन आए के ज एक्जाम में अमन और शांती रहनी चाहिए, इस मामले में हम आपका सहाथ देंगे, क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं, जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को त समाजिक हथ्यार नहीं है, तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूं, कि उन्होंने इस अपरेशन के दुरान बहुत साथ दिया, पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई एक कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं है, कि लोग जो हैं वो शांती चाहते हैं, लोग तरक्की चाहते हैं, और हमारी सरकार जो हैं नफरत की राजनिती नहीं करते हैं, हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं, हम सकूनों की बात करते हैं, अस्पतालों की बात करते हैं, बिजली की बात करते हैं, इंफ्रस्रक्चर सेकुलर पार्टी है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जा नफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है, मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में, पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलत फैमी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूँ कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक धड़कन, मेरा एक एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे खून का कत्रा और पंजाब जो है वो नंबर वन सूबा था और नंबर वन सूबब बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात कामेगरव है तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्थ सक्थ कारवाई होगी ये हमारा वादा है और इसलिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूँ कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत पर उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बज़र्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है मौके वो पंजाब में पैदा होंगे और पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा और देश हमारा अगर पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा तो देश पूरी दुनिया में नंबर वन देश बनेगा